आज मैं बनाने वाली हूँ पौष्टिक, टेस्टी, आसानी से बन जाने वाले धनिया के परांठे, जो इतने स्वादिष्ट होते हैं कि आप नाश्ते में तो इसे खाएंगे ही, टिफ़िन में भी दे सकते हैं, ऑफिस भी ले जा सकते हैं, लंच हो या लेट नाइट भूख सताए कभी भी बना सकते हैं, क्योंकि बनाना बहुत आसान है। तो आइए चलते हैं इसे बनाने। सभी देखने वालों को नमस्ते, जय माता दी। बनाने के लिए मैंने यहाँ कुछ धनिया लिया है, जिसे बढ़िया से धो लिया था, उसके बाद छोटे-छोटे पीस में कट किया है। उतना ही लिया है गेहूं का आटा, इक्वल क्वांटिटी लेनी है, हल्का एक आध चम्मच ज़्यादा कम हो जाए तो उतना तो चलेगा। तो हमने सबसे पहले इसका बढ़िया सा आटा गूंथना है। तो आटे को यहाँ ले लिया है मैंने एक बोल में, उसी में मैं जो धनिया है वो डाल दूंगी। इसमें कटी हुई मिर्च डाल दी है, कुछ यहाँ पे कद्दूकस से घिसा हुआ लहसुन। अब डाल देंगे आम से मसाले, जिसमें कुछ नमक है, साथ में हल्की सी पीसी हुई मिर्च, हल्की सी हल्दी, एक छोटे वाली चम्मच यहाँ घी की आप डालिएगा पिघला के। घी या तेल भी डाल सकते हैं, इससे जो परांठा है ना वो सॉफ्ट भी होगा लेकिन हल्का सा खस्ता भी होगा। तो एक चम्मच डाल के देखिएगा। अब सभी चीज़ों को आपस में मिला लेंगे पहले बढ़िया से नमक के साथ, घी के साथ। जब ये आटा धनिया मिल जाएगा बढ़िया से तो हमें आगे पता चलेगा कि हमें कितना पानी डालना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए सभी चीज़ें आपस में मिला ली, आप देख सकते हैं। देखिए आटा धनिया इक्वल है, तो समझिए कि कितना ही बढ़िया ये बनेगा। अब पानी डालते जाएंगे, लेकिन बहुत सा पानी नहीं डालना है, बस स्टेप बाय स्टेप पानी डालेंगे। जैसे हम चपातियों के लिए आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही आटा लगाना है। अब जब हम चपातियों के लिए आटा गूंथते हैं तो जितने बढ़िया से उसे गूंदा जाता है उतनी ही मुलायम चपाती बनती है। तो बस वैसे ही इसे भी हम बढ़िया से गूंथ लेंगे। तो बढ़िया से देखिए आटा मैंने यहाँ गूंथ लिया है, सॉफ्ट हो गया है बढ़िया सा, जैसा हमें चाहिए आटा बिल्कुल वैसा ये बन चुका है। बस एक दो मिनट में ये ऐसा हो जाएगा। अब मैं तो इस आटे को ढक दूंगी पाँच से दस मिनट के लिए, कम से कम पाँच मिनट, ज़्यादा टाइम हो तो दस मिनट। उससे क्या होगा, एक तो आटा सॉफ्ट होगा, परांठे स्वादिष्ट बनेंगे, साथ में डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छा होता है। तो मैं ढक दूंगी, यदि आपके पास टाइम ना हो तो यही पाँच मिनट गूंद के आप इंस्टेंट भी बना सकते हो। पाँच मिनट हो गए हैं आटा गूंदे हुए, तो देखिए जो आटा है वो पहले से आपको सॉफ्ट लगेगा। सभी मसाले भी आपस में बढ़िया से मिल जाते हैं जब हमने पाँच मिनट के लिए इसको टाइम दिया हो। अब हल्का सा मैंने एक मिनट के लिए यहाँ आटे को चला लिया। चलिए चलते हैं इसे यूनिक शेप देने। देखते जाइए वीडियो को कि कैसे यूनिक शेप दी है, क्या कुछ यहाँ इसमें एक दो चीज़ें हमें मिलानी है जिससे कि परांठा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो देखिए सूखे आटे में ऐसे लपेट लिया, हल्की सी चपाती बना ली। अब बेलन से चला लेंगे हम इसे। जो परांठा है वो चपाती से तो हल्का सा मोटा होता ही है ना, तो उसी हिसाब से हमें आटा यहाँ लेना है। पहले हम गोल चपाती इसकी बेल लेंगे। आप चाहे तो एज it is ऐसे भी तवे पे इसे सेक सकते हो, आप पे डिपेंड है। लेकिन यदि ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने हैं तो बताती हूँ कि क्या आपको इसमें मिलाना है। अभी मैं आपको थिकनेस बता देती हूँ परांठे की। ये देखिए इतनी थिकनेस बस होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं बनाने हैं कि बीच तक सीके ही ना। अब यहाँ पे पिघला के हल्का सा घी हम लगा देंगे, चाहे आप दो तीन बूंदे ही लगाएं, आधा चम्मच लगाएं, एक चम्मच लगाएं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसको देखिए यूनिक शेप देनी है ना, तो यहाँ से कीजिएगा ऐसे फोल्ड, हल्का सा दबा दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से भी बिल्कुल ऐसे ही फोल्ड किया, उसके बाद इसे भी हल्का सा दबा देंगे ताकि ये बेलते हुए खुले ना। इस साइड से भी बिल्कुल वैसे ही इसे फोल्ड किया, यहाँ से भी। तो इसकी जो शेप है ना, ये एक यूनिक शेप आती है। ये देखिए बन गया ना इस टाइप का। अब इसमें सूखा आटा लगाएंगे, या आपके पास ये भी ऑप्शन है कि आप चकले बेलने पे हल्का सा घी तेल लगा दीजिए, वैसे भी आप इसे बेल सकते हो। यदि सूखा आटा नहीं लगाना चाहते हैं तो वैसे भी किया जा सकता है, लेकिन मैं इसे सूखे आटे से बनाऊंगी आज। तो बहुत ही बढ़िया यूनिक सी इसको मैंने देखिए शेप यहाँ पे दे दी है। यहाँ आप इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि जो इसके कोने हैं ना, उन पे बढ़िया से बेलन चला लीजिएगा, क्योंकि जब इसे बेलने लगते हैं तो कोनों पे जो आटा है वो इकट्ठा हो जाता है, तो वहाँ पे आपको अच्छे से चला लेना है ताकि ये सब जगह से तवे पे एक साथ सिक सके। बढ़िया कोने आ गए हैं, देखिए कितना गजब का ये बना है। देखिए है ना बढ़िया डिज़ाइन। अब सीकेगा भी अच्छा क्योंकि एक जैसा हमने इसे बेल लिया है। अब नेक्स्ट भी मैं आपको एक बता देती हूँ बना के इसे। इस टाइप से जब हम ये परांठे बनाएंगे ना तो मतलब देख के ही लगेगा किसी को कि कुछ नई चीज़ बनी है। देखिए गोल परांठे तो हम बनाते ही हैं, तो कुछ अलग ढंग से बना देना तो खाने वाले का देख के ही खाने को मन हो जाता है। तो ऐसे यूनिक से आप भी बना सकते हैं। पहले भी मैंने बहुत सी वीडियो बनाई है परांठों की या चीले की, जिसमें अलग अलग ढंग से इन्हें बनाया है। तो आप जब चैनल पे आइएगा ना तो देखिएगा आपको कितने आसानी से वीडियोस मिलेगी। नेक्स्ट भी देखिए मैंने उसी टाइप से इसे भी फोल्ड किया, इसके बाद इसे भी हमने बढ़िया से बेल देना है। बेलते हुए ध्यान देना है कि सभी जगह से एक जैसा बिला हुआ होना चाहिए, ऐसा ना हो कहीं पे बहुत सा इसमें आटा आ गया, कहीं हो ये पतला सा। तो जब तवे पे सेकेंगे तो क्या होगा, कहीं से जलेगा कहीं से कच्चा होगा। दो बन गए हैं ना बढ़िया से। इसी वे से हम कितने भी बना सकते हैं। आइए चलते हैं इन्हें सेकने। सेकने के लिए हमेशा ही आपसे कहती हूँ कि लोहे के तवे पे ही आप चीज़ें बनाइए, क्योंकि बहुत हेल्दी होती है लोहे के तवे पे बनी हुई चीज़ें। तो मैं तो हेल्दी चीज़ बनानी है तो बस लोहे के तवे पे ही बनाऊंगी। देखिए कितने बढ़िया से धनिया आप देख सकते हो, बहुत क्वांटिटी धनिए की हमने यूज़ की है, तभी तो टेस्ट आएगा। जब ऐसा सूखा सूखा लगे तो पलट लीजिएगा, उसके बाद लगा दीजिएगा इसमें घी या तेल जो भी आप लगाना चाहते हैं, लेकिन पहले हल्का सा सेक लेना चाहिए एक साइड से, उसके बाद घी तेल लगा लेंगे। ज़्यादा क्वांटिटी लगाना चाहते हैं, कम घी में बनाना चाहते हैं, या हाँ यदि आपको मनाही है ना, होता है ना कभी कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या होती है, कह देते हैं कि घी तेल खाना ही नहीं है, तो आप इसे बिल्कुल सूखा भी बना सकते हो। सूखा बना दीजिए, उसके बाद जिस चीज़ के साथ खाना चाहते हैं वैसे भी आनंद उठाया जा सकता है। बहुत टेस्टी लगता है, आप कैसे भी बनाएं, क्योंकि जो टेस्ट है वो धनिए का आता है। बस आपको इसे ऐसे बढ़िया से दबाते हुए सेकना है। बहुत ही स्वादिष्ट ये परांठा बनता है। मैं आपको कहना चाहूँगी स्पेशली कि बना के देखिएगा, मुझे तो बहुत पसंद आता है, फैमिली में भी सभी को पसंद है। दो मिनट में एक परांठा मज़े से बन जाता है। तो ये लीजिए, देखिए कितना बढ़िया सिका है ना। अब नेक्स्ट भी हम ऐसे ही बनाते जाएंगे, हल्का सा सेकते जाएंगे आधा मिनट के आसपास। यदि आप टाइम देख के बनाना चाहते हैं ना, होता है ना जो न्यू है कुकिंग में, जिसमें बच्चे भी होते हैं, स्टूडेंट भी होते हैं, तो उनके लिए है ये कि हल्का सा आधा मिनट के लिए सेकिए, पलटिए, उसके बाद घी तेल लगाइए, आधा मिनट के लिए वापस से सेकिए। बस ऐसे अलटते पलटते हुए आपने दो ढाई मिनट के लिए इस परांठे को बनाना है। तो गज़ब का टेस्टी हेल्दी परांठा बन जाएगा, जो आपको स्वाद तो देगा ही, टेस्ट तो देगा ही, लेकिन साथ में आपको बहुत बहुत पोषक तत्व भी इससे मिलेंगे। इतना ही नहीं, यदि आपको स्वास्थ्य संबंधी कुछ समस्या हैं, जैसे हड्डियों में पेन होना, खून की कमी होना, आई साइट वीक होना, उसके लिए तो जो ये परांठा है ना, इसे आप एक दवाई ही समझिए, एक मेडिसिन ही समझिए, क्योंकि बहुत सा धनिया यूज़ हुआ है, इसलिए ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप इसे बनाइए सुबह से लेके लेट नाइट तक, जब भी बनाना चाहते हैं, कुछ नया खाना चाहते हैं, कुछ पौष्टिक खाना चाहते हैं, तो बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि बनाना भी है बहुत आसान। तो लीजिए बन गए हैं, आइए चलते हैं हेल्दी टेस्टी प्लेट लगाने। देखिए कितने गज़ब के ये बने हैं, एकदम जो इसकी शेप आई है वो बहुत बढ़िया है। आइए आपको तोड़ के इसे दिखा देती हूँ। जैसे ही दो पीस की आइडिया लगा सकते हैं कि सामने से खस्ता, बीच से सॉफ्ट बने हैं। देखिए कितना धनिया है, आटा कम है लेकिन धनिए की क्वांटिटी ज़्यादा है। बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। यदि तो आपको सॉस के साथ खाना पसंद है तब तो मुंह में पानी आ ही गया होगा। आप चाहे तो दही के साथ खाएं, किसी मनचाही चटनी के साथ खाएं, या आप चाय के साथ इसका मज़ा उठा सकते हैं। इवन यदि आपका कहीं घूमने का प्लान है तो आप इन्हें साथ ले जा सकते हो, क्योंकि जिस वे से हमने इन्हें बनाया है, जिन चीज़ों के साथ बनाया है, ये हेल्दी तो है ही, लेकिन ठंडा होने के बाद भी ये उतने ही स्वादिष्ट आपको लगने वाले हैं। तो I hope कि वीडियो को आपने फुल एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक तो बनता है, चैनल पे है नए तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हम मिलेंगे ऐसी एक नई हेल्दी यूनिक डिश के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।